प्रोटोजंस पुर टाइप के होते हैं तो आज हम आमिवयड प्रोटोजंस के बारे में पढ़ेंगे ॏ अब एकिसमें पागते हैं ये फ्रेश उटर एंड सी volezoik में आता है Meeba, Meeba आपने देखा होगा जिसकी क्या होता है यह उसका structure होता है Meeba का, इसमें जो यह जो निकले होते हैं यह legs की तरह इनके जो फैलते हैं यहां पर under में बीच में अगलेस होता है, जो लग्स की तरह होते हैं इसको pseudo body करते हैं यह धीरे-धीरे move करते रहते हैं ठीक है वही जो इनकी pseudo body होते हैं यह जो इसमें अपना यह food capture करते हैं यहां से यहां से दोनों तरह फैलेंगे यह capture और इनको help भी करेंगे movement में यह धीरे-धीरे इसे दीरे-धीरे यह move करते रहते हैं जिसके help से यहां पर कोई प्रेय आया यहां पर कोई भी इनका target आया तो यह उसको capture कर लेंगे pseudo body के help से ठीक है तो होलो जोग में अमेबा आ गया और पैरसिटिक पैरसिटिक में आता है एंटरमेबा हिस्टोलेटिका यह जो हमारे intestine में हो कुछ marine amoebotic protozoans होते हैं जो अपने उपर silka shell form कर लेते हैं ठीक है अब फ्लेजिलिकट प्रोटोजोन्स यह क्या होते हैं they have a flagellon के पास flagellon होती है ठीक है flagellon के साथ किसमें help करती इनको mortality provide करते movement में help करती है ठीक है जो group of members होते हैं वो free living होते है और parasitics होते है और parasitics क्या करते हैं यह disease cause करते हैं इसे कि ट्राइपोजोमा गेंबिनस यह क्या करता है sleeping sicknesses sleeping sickness disease cause करता है इसमें क्या होता है कि sleeping pattern में कुछ problem आती है ठीक है यह flagellated protozoans है